क्या आपको पता है MS8 के अंदर ही आप MS8 के जितने भी short cuts की होते हैं वो आप अंदर ही देख सकते हैं तो hello on दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त भी शेक और हमारे इस निव वीडियो में आपका स्वागत है ऐसे वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सिस्क्राइब कर लिजेगा कि मैं ऐसे इंफरमेटिव वीडियो डेली डालता रहता हूँ तो चलिए वीडियो को सुरु करते हैं सबसे पहले हमें अपना MS8 ओपन करने के बाद हमें प्रेस करना है अल्ट के साथ F8 अल्ट F8 प्रेस करने के बाद हमें यहाँ पे स्क्रोल डाउन करना है और यहाँ पे हमें चले आना है उसके बाद हमें यहाँ पे सेल्क करना है word commands यह सेल्क करने के बाद हमें यहाँ पे टाइप वालो जो options आ रहा है यहां पर हमें type करना है list list commands जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर आ गया है list commands उसका बाद हमें इसको select कर लेते हैं इसके बाद select करने के बाद हमें यहां पर run वाले जो options है normally हमें आपर run वाले option पर click कर देना है run वाले option पर क्लिक करने के बाद हमारे पास कुछ है ऐसा आएगा create a new documents with list तो आपको क्या करना है कि normally आपको इसको कुछ भी ने करना है आपको बस okay कर देना है okay करने के बाद आप देख सकते हैं कि जितने भी हमारे episode के shortcuts की होते हैं वो हमारे display पे आ चुके हैं तो I hope you guys आप लोगो वीडियो अच्छा लगा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like करिएगा और चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा क्योंकि ऐसे वीडियो में daily डालता रहता हूँ तो चले मिलते हैं न्यू वीडियो में टाटा बाई बाई